अफगनिस्तान की तालिबान सरकार ने कुछ प्रांतों में लड़कियों के सेकंडरी स्कूल खोलने की जाज़त दे दी है बता देन प्रांतों में काबुल, मजार शरीप और कंधार शामिल है अंतराश्टी दबाव के कारण तालिबान सरकार को लड़कियों के सेकेंडरी स्कूल खोलने पड़े हैं लड़कियों पर कड़ा ड्रेस कोड लागू किया गया लड़कियों को बुर्का और हिजाब पहन कर ही स्कूल आना जरूरी होगा बता दे कि लड़कियों की 40% ही उपस्तती यहां पर अनिवार रखी गई है और 50% महला टीचर्स यहां आ रही है तालिबान राज में लड़कियों के सुरक्षा को लेकर पेरेंट्स में चिंताएं भी हैं उनका कहना है कि तालिबान के राज में हम अपनी लड़कियों को स्कूल में पढ़ने के लिए नहीं भेज सकते हैं शिक्षा मंत्राले की ओर से कुछ समय पूर्व जारी आदेशों में केवल पुरुष छात्रों को ही स्कूल जाने की अनुमती दी गई थी तालिबान ने अपने पिछले शासन 1996 और 2000 की नीतियों को नहीं दोराने का अश्वासम देते हुए लड़कियों के सेकेंडरी स्कूल खोलने का वादा किया था